दोस्तों, चाहे सर्वर मैनेजमेंट की बात हो या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की, log files की ज़रूरत हर टेक्नीशियन और डेवलपर को हो ही जाती है। पर क्या आप जानते हैं कि आखिर ये log file है क्या और कैसे ये एक एक्सपर्ट की मदद करती है? तो देखते रहिए इस वीडियो को, क्योंकि आज मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं tech Nandan. Let's start. दोस्तों, log files जिसे सिस्टम द्वारा ऑटोमेटिकली प्रोड्यूस किया जाता है इवेंट्स को रिकॉर्ड करने के लिए। इवेंट्स से मेरा मतलब है सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा बिहाइंड द सीन्स लिए गए एक्शंस का रिकॉर्ड। दोस्तों, log file का उद्देश्य पर्दे के पीछे क्या हो रहा है इस पर नज़र रखना है। मान लीजिए आपने कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, तब कौन-कौन से टास्क उस इंस्टॉलेशन के दौरान हुए, ऑपरेटिंग सिस्टम ने कौन-कौन से एक्शन लिए, कौन सी फाइल क्रिएट की गई और एडिट की गई, और अगर किसी टास्क में कोई एरर आया तो वो कहाँ आया। इन सब चीज़ों का लेखा जोखा यानी कि रिकॉर्ड्स log file में होता है। ये फाइल्स ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा और यहाँ तक कि कुछ सॉफ्टवेयर द्वारा भी क्रिएट की जाती हैं, जिसमें इन फाइल का एक्सटेंशन डॉट लॉग के नाम से और कभी-कभी कुछ सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन द्वारा डॉट टी एक्स टी का भी उपयोग किया जाता है। दोस्तों, log file का उपयोग कंप्यूटर तक ही सीमित नहीं है। इसका उपयोग सर्वर, मोबाइल, राउटर और हर उस डिवाइस में होता है जहां कंप्यूटेशन या डेटा का एक्सचेंज होता हो। दोस्तों, बस फिलहाल के लिए इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.